हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल लेट्स स्टडी इंडिया में। और आज हम लोग पढ़ेंगे chemistry का एक नया टॉपिक सॉल्यूशन चैप्टर से, जिसका नाम है solubility. तो इससे पहले चैप्टर में, इससे पहले हम लोगों ने पढ़ चुका है कंसंट्रेशन टर्म। अब आप देखते हैं हम लोग क्या solubility. अब बात करेंगे solubility की, तो solubility है क्या और <clears throat> इससे कुछ रिलेटेड हम लोग फैक्टर्स पढ़ेंगे और ठीक है, और इसके आगे हेनरीज लॉ है, अलग अलग हम लोग फेज में सॉल्यूट को ऐड करेंगे, gas solute, liquid solute, solid solute, और उसको क्या करेंगे, लिक्विड सॉल्वेंट में डिसॉल्व करेंगे और solubility उसकी चेक करेंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं solubility टर्म है क्या सॉल्यूशन में। ठीक है, तो देखिए solubility जो होता है, ठीक है, तो solubility का यहाँ डिफिनीशन लिखा है कि the amount of solute which is dissolve in a given amount of a particular solvent to form a saturated solution at a given condition of temperature and pressure. तो ये अब solubility क्या दिखाना चाह रहा है, तो solubility हमारा बताना चाह रहा है कि किसी गिवन सॉल्वेंट में, जैसे हमारे पास क्या है, एक वाटर ले लें, ठीक है, एक फिक्स वॉल्यूम का वाटर ले लिया गया, यहाँ पे मान लीजिए वाटर है हमारा हंड्रेड एम एल, ये है सॉल्वेंट, ये मैंने ले लिया हंड्रेड एम एल वाटर, ये क्या है, एक सॉल्वेंट है। अब इसमें कोई हम लोग सॉल्यूट ऐड कर रहे हैं, ग्लूकोज ऐड करिए चाहे शुगर ऐड करिए, जैसे मैं इसमें शुगर ऐड कर रहा हूँ, एक चम्मच चीनी डालें डिजॉल्व हो गया, दूसरा डालें डिजॉल्व हो गया। इस तरह करते करते एक समय ऐसा आया कि अब इसके अंदर जो सॉल्यूट है वो डिजॉल्व होना बंद हो गया। ठीक है, क्योंकि सॉल्यूट क्या होगा, हमेशा ऐसा नहीं है कि कितना भी सॉल्यूट डालते जाए सॉल्वेंट में वो डिजॉल्व होता जाए, ऐसा तो है नहीं। तो सॉल्यूट का भी क्या होता है, एक पर्टिकुलर अमाउंट होता है, या क्या होता है, एक फिक्स अमाउंट होता है सॉल्यूट का, जो किसी सॉल्वेंट के फिक्स अमाउंट में डिजॉल्व हो सके। तो जैसे मैंने मान लीजिए पहला ऐड किया शुगर, फिर दूसरा ऐड किया, तीसरा ऐड किया, करते करते मान लीजिए सिक्स तक ये डिसॉल्व कर रहा है। अब उसके बाद देख रहे हैं कि जो शुगर के पार्टिकल्स हैं वो धीरे धीरे सेटल डाउन हो रहे हैं, नीचे बैठना शुरू कर रहे हैं। ठीक है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट। ठीक है, तो जो सॉल्यूट डिसॉल्व नहीं होता है किसी सॉल्वेंट में और नीचे बैठ जाए वो क्या होता है, प्रेसिपिटेट होता है। तो अब प्रेसिपिटेट फॉर्म करना शुरू हो गया। तो कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे छः चम्मच मान लीजिए चीनी ऐड कर रहे हैं, तो छः चम्मच तक ये सॉल्यूट इस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में, जिसका अमाउंट कितना है दस एम एल, हंड्रेड एम एल है, उसमें डिसॉल्व हो रहा है। ठीक है, तो जहां तक डिसॉल्व हो रहा है वहां तक जो सॉल्यूशन बना है उस सॉल्यूशन को बोलेंगे कि सेचुरेटेड सॉल्यूशन हो गया। यानी ये छह चम्मच तक क्या है, इसका सेचुरेशन पॉइंट है।
अब उसके बाद नीचे बैठना शुरू हो रहा है, अब उसके बाद क्या हो रहा है, सॉल्यूशन अनसेचुरेटेड की ओर जा रहा है, ठीक है। तो solubility डिफाइन क्या करना चाह रहा है कि amount of solute which is dissolve in a particular amount of solvent, यानी इतना अमाउंट लें जो क्या हो किसी सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व कर जाए और डिसॉल्व होने के बाद जो सॉल्यूशन बने वो क्या हो, सेचुरेटेड सॉल्यूशन हो। तो कहने का मतलब ये छः चम्मच इस सौ एम एल तक में घुल रहा है, अगर ये केवल एक एग्जाम्पल है, ठीक है, ऐसा मत मान लीजिएगा कि ये एकदम फिक्स है, ठीक है। मैं एग्जाम्पल लिया हूँ कितना एम एल फिक्स कर दिए, इतने स्पून तक कैपेसिटी है इसको डिसॉल्व करने की, तो यानी यहाँ तक अगर मिलाएंगे इसको इसमें तब सेचुरेशन, सेचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होगा, फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। फिर एक बात आती है हमारी, <clears throat> यहाँ पर लिखा हुआ है given condition of temperature and pressure. तो ये चीज़ भी हमें ध्यान देना जरूरी है कि टेम्परेचर और प्रेशर भी क्या होना चाहिए, इस सॉल्यूशन के अराउंड टेम्परेचर प्रेशर कांस्टेंट होना चाहिए। अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाऊं या प्रेशर को बढ़ाऊं तो हो सकता है कि solubility में चेंजिंग आए, क्योंकि टेम्परेचर अगर बढ़ाते रहेंगे तो हो सकता है ये छठवें चम्मच के बाद सातवां आठवां नौवां अभी क्या हो अब उसको डिसॉल्व करता रहे, ठीक है। तो टेम्परेचर प्रेशर फिक्स करके जो भी अमाउंट ऑफ सॉल्यूट डिसॉल्व हो रहा है किसी पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में, ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं, सॉल्यूशन, सॉरी solubility, ठीक है। उस सॉल्यूशन की क्या है, ये solubility है, ठीक। तो यहां पे देखिए डिफिनीशन लिखा है कि the amount of solute dissolve in a particular amount of a given solvent to form a saturated solution at a given condition of temperature and pressure is known as solubility. तो ये चीज हमें ध्यान देना होगा solubility के बारे में, ठीक है। तो ये हमारा क्या होता है, solubility. तो यहां पे ध्यान दीजिएगा कि सॉल्यूट का जो अमाउंट है वो जनरली किसमें होता है, ग्राम में, एमएल में, ठीक। अगर सॉल्यूट गैसियस है तो इसका अमाउंट हम लोग किसमें लेंगे, गैस के लिए अमाउंट नहीं होता है, गैस के लिए क्या करते हैं, प्रेशर की बात करेंगे वहां पे। और सॉल्वेंट जनरली किसमें होता है, सॉल्वेंट होगा एमएल, लीटर, ठीक है, केजी में भी सॉल्वेंट हो सकता है। तो अलग-अलग हमारे सॉल्वेंट के लिए भी क्या है, अमाउंट के यूनिट है। और एक चीज हमें ध्यान ये भी देना है कि सॉल्वेंट और सॉल्यूट ऐसे लेने हैं जो एक दूसरे में डिसॉल्व हो सकें, तो इसलिए वर्ड क्या लगा हुआ है, पर्टिकुलर सॉल्वेंट, या यहाँ पर लगा हुआ है ना पर्टिकुलर या given particular amount of a given solvent. तो जो भी सॉल्वेंट मैं ले रहा हूँ यहाँ पे वो सॉल्वेंट कैसा है, उसकी टेंडेंसी है इस सॉल्यूट को डिसॉल्व करने की। अब ऐसा नहीं कि कोई भी सॉल्वेंट किसी सॉल्यूट में डिसॉल्व करना शुरू कर दें, ठीक है। जैसे वाटर में NaCl, sugar ये सब ऐड करेंगे, ठीक। अब ऐसा नहीं है कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड इसमें वाटर में ऐड कर दिए तो उसको डिसॉल्व नहीं कर पाएगा तो दिक्कत है, ठीक है, तब तो सॉल्यूशन ही नहीं बन पाएगा ना, तो उसकी बात मैं नहीं करूंगा। तो सॉल्यूट और सॉल्वेंट ऐसे हों जो एक दूसरे में क्या हों, डिसॉल्व होते हों। तो ये चीज़ अभी आगे पढ़ना है, इसके फैक्टर्स में। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है? Factor affecting the solubility. तो कहने का मतलब solubility को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करेंगे। जैसे हमारे फैक्टर कौन-कौन से आते हैं, तो देखिए पहला फैक्टर आता है nature of solvent and solute. तो सॉल्वेंट एंड सॉल्यूट के नेचर की बात करेंगे तो देखिए नेचर है क्या, तो नेचर का मतलब होता है कि सॉल्वेंट कैसा है, आयनिक है कि नॉन आयनिक है, या उसे हम लोग बोलते हैं पोलर है कि नॉन पोलर है। ठीक है, सॉल्यूट कैसा है, पोलर है कि नॉन पोलर है। जैसे यहां बोला गया है कि polar solute dissolve in a polar solvent. Polar solute dissolve किसमें हो रहा है? पोलर सॉल्वेंट में। तो पोलर मतलब है क्या, जो जिसमें क्या हो, ऐसे सॉल्यूट ऐसे सॉल्वेंट जिनमें क्या हो, पोल हो। पोल का मतलब होता है चार्ज। ठीक है, जैसे मैं वाटर में डिसॉल्व करूंगा NaCl को, तो वाटर में क्या है, वाटर भी एक पोलर नेचर का है, H2O, H plus, OH minus, इसमें भी दो पोल हैं, एक पॉजिटिव एक निगेटिव। इसमें मैं डिसॉल्व कर दिया NaCl, तो NaCl कैसा है, Na plus Cl minus में ये भी क्या होता है, डिसोसिएट होता है, तो ये पोलर डिसॉल्व हो जाएंगे पोलर में। जैसे NaCl plus minus, H2O भी प्लस माइनस है, तो ये आपस में क्या होंगे, इजीली डिसॉल्व हो सकते हैं। हमें पता है कि जैसे हम लोग NaCl को पानी में डालते हैं तो Na plus को क्या होता है, वाटर का जो निगेटिव एंड होता है OH माइनस वाला, जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है, Na plus और है Cl minus, तो Na plus को वाटर का जो निगेटिव एंड होगा OH माइनस वाला, वो क्या करता है, घेर लेता है चारों तरफ से, और Cl को क्या करता है, पॉजिटिव एंड वाटर का H plus वाला चारों तरफ से क्या करता है, घेर लेता है, जिसकी वजह से इसके बीच का इंट्रैक्शन क्या होता है, धीरे धीरे वीक हो जाएगा और वो वाटर में इजिली डिसॉल्व हो जाएंगे। तो <clears throat> फिर बोल रहा है जबकि नॉन पोलर, नॉन पोलर में डिसॉल्व, डिसॉल्व होता है। नॉन पोलर का मतलब जिसमें ऐसे मॉलिक्यूल सॉल्वेंट और सॉल्यूट के जिस पर क्या हो, कोई पोल ना हो, कोई चार्ज ना हो। जैसे मैं ले लेता हूं बेंजीन, ठीक है, बेंजीन मान लीजिए एज ए सॉल्यूट बिहेव कर रहा है, ये बेंजीन कोई सॉल्यूट है, फार्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स, और इसको मैंने डिसॉल्व कर दिया कार्बन टेट्रा क्लोराइड में। ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड ये क्या है, सॉल्वेंट है।
इसका फार्मूला होता है सी सी एल फोर। तो देखिए दोनों कंपाउंड जो हमारे पास हैं, सी सी एल फोर हुआ चाहे बेंजीन हुआ, ये पोलर नेचर का नहीं है, ठीक है, यानी ये पॉजिटिव निगेटिव में डिसोसिएट नहीं होता। तो ये दोनों क्या होंगे, एक दूसरे में डिसॉल्व हो जाएंगे। तो कहने का मतलब ये भी पोलर नहीं है, ये भी पोलर नहीं है, दोनों नॉन पोलर हैं, डिसॉल्व होंगे, ये दोनों पोलर हैं, डिसॉल्व होंगे। तो हम लोग बोल सकते हैं इजीली वर्ड में लाइक डिसॉल्व लाइक, जैसा होगा वैसे में डिसॉल्व होगा, ठीक है, जैसा सॉल्यूट होगा वैसे सॉल्यूट में डिसॉल्व होगा, ठीक। तो like dissolve like, for example दिया हुआ है sodium chloride in water, benzene in carbon tetrachloride. बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, ऐसा नहीं है केवल यही एग्जाम्पल है, ठीक है। तो कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड हम लोग ले सकते हैं जो दूसरे डिसॉल्व हो, ठीक है, जैसे हेलो एल्केन है, ठीक है, वो डिसॉल्व हो जाएगा किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड में, बेंजीन में डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो नॉन पोलर नॉन पोलर में, पोलर पोलर में डिसॉल्व होता है। तो ये बहुत सिंपल सा एक फैक्टर है हमारा। आइए देखते हैं नेक्स्ट फैक्टर क्या है इसका, ठीक है। देखिए नेक्स्ट आता है हमारा इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। तो टेम्परेचर का इफेक्ट की बात थोड़ी मोड़ी हम लोग किए थे solubility पढ़ते समय कि टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है solubility पे, लेकिन अब हमको ध्यान क्या देना है कि सॉल्यूशन कैसा है। तो सॉल्यूशन, सॉल्वेंट और सॉल्यूट से जो सॉल्यूशन बनता है, हो सकता है वो सॉल्यूशन एक्सोथर्मिक नेचर का हो या सॉल्यूशन इंडोथर्मिक नेचर का हो। तो पहले हम लोग बात करते हैं सॉल्यूशन एक्सोथर्मिक क्या होता है, इंडोथर्मिक क्या होता है, ठीक है। तो टेम्परेचर का इफेक्ट तब हम लोग बता सकते हैं कि क्या हो रहा है टेम्परेचर का इफेक्ट उस सॉल्यूशन पे। तो जैसे बोल रहा है कि if a solution evolve the heat, यानी सॉल्यूशन का मतलब सॉल्वेंट और सॉल्यूट मिल गए और मिलने के बाद उसमें से क्या हो रहा है, कुछ अमाउंट में हीट प्रोड्यूस हो रहा है। जैसे हम लोगों ने किसी एसिड में वाटर को ऐड कर दिया, कोई कंसंट्रेट एसिड है तो एसिड क्या होता है, conc acid concentrate H two S O four ले लीजिए। ये क्या है, मान लीजिए ये सॉल्यूट है और इसमें ऐड कर दिया गया वाटर को, वाटर क्या होता है, सॉल्वेंट। तो कंसंट्रेट एसिड में अगर वाटर को ऐड करेंगे तो एसिड जो होता है वाटर में जैसे ही जाएगा तो क्या होगा, जो सॉल्यूशन बनेगा इसका हीट इसमें से इवॉल्व होगा, यानी टेम्परेचर बढ़ जाएगा सॉल्यूशन का। तो जो सॉल्यूशन बनेगा इन दोनों से, तो वहां से निकलेगा लॉट ऑफ हीट, ठीक है। तो हीट जब इस पे निकलेगा तो अगर मैं इस सॉल्यूशन के टेम्परेचर को बढ़ा दूं, यानी ये खुद टेम्परेचर निकाल रहा है, यानी सॉल्यूशन जो बना है पानी में एसिड डालें, ठीक है, जो बीकर है वो क्या हुआ, गर्म हो गया। अब उसको और गर्म करेंगे तो क्या होगा, इसकी जो solubility है वो डिक्रीज कर जाएगी। तो यहां पे बात बोला जा रहा है ठीक, तो हीट इवॉल्व का मतलब क्या होता है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस। तो प्रोसेस कैसा है, exothermic in nature. On increasing the temperature of temperature the solubility decreases. ठीक है, अगर हीट प्रोड्यूस हो रहा है तो मैं, अगर मैं उसका टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो solubility क्या होगी, घट जाएगी, यानी जो पानी में जो एसिड मिला है वो अब क्या होगा, धीरे धीरे उसकी solubility कम होगी, यानी वो कम घुलना शुरू होगा। ठीक है, कोई और एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए जब हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड को, कैल्शियम ऑक्साइड का मतलब ये चूना होता है, ठीक है, चूने का पाउडर व्हाइट वाला, इसको मैं अगर वाटर में मिलाया जाए एच टू ओ के अंदर तो ये बना देता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और इवॉल्व करेगा हीट। तो ये रिएक्शन कैसा है, ये है एक्सोथर्मिक नेचर का, हीट निकाल रहा है। तो अगर इस सॉल्यूशन का टेम्परेचर बढ़ाया जाए, यानी जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना है सॉल्यूशन, उसके टेम्परेचर को अगर बढ़ाएंगे तो solubility क्या होगी, इसकी घट जाएगी। यानी जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिल घुल चुका है अच्छे से और टेम्परेचर बढ़ाएंगे अगर तो उसकी solubility क्या होगी, कम हो जाएगी, यानी धीरे धीरे अब वो सेटल डाउन होना शुरू करेगा। तो अगर एक्सोथर्मिक है क्योंकि खुद हीट निकाल रहा है, उसको और हीट देंगे तो solubility घटेगी। तो ये है। और दूसरी चीज बोला है कि the solution absorb the heat. अब मान लीजिए कोई ऐसा सॉल्यूशन है जो क्या कर रहा है, हीट को खुद एब्जॉर्ब कर रहा है। हीट एब्जॉर्ब करने का मतलब पहले टेम्परेचर ज़्यादा था, अब सॉल्यूशन बनने के बाद टेम्परेचर क्या हो गया, कम हो गया। फॉर एग्जाम्पल में जैसे मान लीजिए ग्लूकोज को वाटर में ऐड कर दें तो होता क्या है कि थोड़ा सा ये हीट को क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, यानी जो हीट है, जो सॉल्यूशन बनेगा उसका टेम्परेचर हो जाएगा कम। ठीक है, सॉल्यूशन का टेम्परेचर क्या होगा, कम, यानी वो क्योंकि हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, यानी ऐसे प्रोसेस को बोलते हैं इंडोथर्मिक प्रोसेस। ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, यानी ये कैसा प्रोसेस है, इंडोथर्मिक प्रोसेस। अगर इस इंडोथर्मिक प्रोसेस में अगर मैं एक्स्ट्रा हीट दूं या टेम्परेचर बढ़ाऊं इस सॉल्यूशन का, तो इसकी solubility क्या होगी, बढ़ेगी। तो यहाँ पे solubility घट रही थी, solubility यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है, यहाँ पे solubility क्या हो रहा है, इंक्रीज। ठीक, तो सिंपल चीज है। ठीक है, अगर प्रोसेस इंडोथर्मिक है तो solubility बढ़ेगी, अगर प्रोसेस एक्सो है तो solubility घटेगी। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एग्जांपल दिया हुआ है, calcium oxide in water exothermic process and glucose in water is an endothermic process. तो ये हमारा था दूसरा फैक्टर। ठीक है, अब नेक्स्ट आता है इफेक्ट ऑफ प्रेशर, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका फैक्टर बन जाता है। तो आइए बात करते हैं प्रेशर का इफेक्ट क्या है solubility पे। तो देखिए प्रेशर का मतलब है क्या, तो जैसे मान लीजिए सॉल्यूशन हमारे पास कोई बना हुआ है और उस सॉल्यूशन में सॉल्यूट क्या है, सॉलिड है, ठीक, या कोई सॉल्यूशन ऐसा है जिसमें सॉल्यूट क्या है, लिक्विड है। तो अगर इस सॉल्यूशन, दोनों सॉल्यूशन में अगर मैं प्रेशर लगाऊं तो उस, तो जो solubility होती है सॉल्यूशन की वो अफेक्ट नहीं होगी, क्योंकि सॉलिड है और लिक्विड है, उसमें प्रेशर लगाएँ या प्रेशर इंक्रीज करें चाहे उसका प्रेशर डिक्रीज करे तो solubility पर कोई इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि हमारे जो सॉलिड और लिक्विड के पार्टिकल्स हैं वो ऑलरेडी कंप्रेस्ड हैं। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा उसमें क्या है, इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं है कि प्रेशर लगाने से कुछ उसमें इफेक्ट पड़े, ठीक है। तो वो ऑलरेडी कंप्रेस्ड पार्टिकल्स हैं, यानी वो क्या है, सॉलिड के पार्टिकल तो पता ही है बहुत क्लोज पैक होते हैं, लिक्विड के थोड़े दूर दूर होते हैं, लेकिन उस पर भी प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। तो सॉलिड या और लिक्विड, तो दिया है यहाँ पे कि pressure do not affected the solubility of solid and liquid solute in a liquid solvent. तो सॉल्वेंट हमेशा क्या ध्यान रहे कि सॉल्वेंट जो भी होगा वो लिक्विड की ही बात कर रहे हैं, जो भी solubility में फैक्टर्स पढ़ रहे हैं उसमें सॉल्वेंट हमेशा लिक्विड ही जनरली लिया जाता है, ठीक है। और लिक्विड भी हमारा सबसे बेस्ट सॉल्वेंट क्या होता है, वाटर। तो सॉलिड और लिक्विड सॉल्यूट पे प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होता। अगर उसे किसी लिक्विड सॉल्वेंट डिसॉल्व कर रहे हैं और प्रेशर लगाएँ एक्सटर्नल तो do not affected by the pressure. लेकिन the solubility of gas, gas का मतलब गैस सॉल्यूट है, gas solute in a liquid solvent is affected by the pressure.
तो प्रेशर का बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है अगर हमारा सॉल्यूट क्या है, गैस है। फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए कोई सॉफ्ट ड्रिंक है, तो सॉफ्ट ड्रिंक या कोई कोल्ड ड्रिंक का बॉटल है, तो उसमें क्या होता है, हाई प्रेशर और लो टेम्परेचर पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या होते हैं, उसमें इंजेक्ट कराए जाते हैं, उसमें डिसॉल्व कराए जाते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, गैस है, तो उसमें क्या होता है, बहुत हाई प्रेशर लगाने पर क्या होता है, वो गैस उस लिक्विड के अंदर डिसॉल्व होता है। ठीक है, तो गैस को किसी लिक्विड डिसॉल्व करने के लिए प्रेशर लगाना ही पड़ेगा, नहीं तो डिसॉल्व नहीं होगा। सॉलिड लिक्विड के लिए प्रेशर का कोई यूज नहीं है। तो क्योंकि गैस होते क्या है कि गैस के जो पार्टिकल्स हैं उनकी एनर्जी बहुत हाई होती है, काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा है, वो क्या होते हैं आपस में कोलिजन करते रहते हैं, रैंडम मोशन करते हैं। तो जैसे ही उनको उनकी एनर्जी बहुत हाई है तो उसका पहले करना पड़ेगा कि टेम्परेचर डाउन करें, जिससे उसकी एनर्जी कम हो जाए। तो टेम्परेचर डाउन करने से क्या होगा, उनकी एनर्जी कम हो जाएगी, और जैसे ही उनका टेम्परेचर कम हो जाएगा और उस पर प्रेशर अप्लाई करेंगे तो वो क्या करेंगे, लिक्विड के अंदर तब जाके डिसॉल्व होंगे। ठीक है, लेकिन जैसे उसका प्रेशर क्या होता है, जैसे ही <clears throat> प्रेशर उनका कम होगा वो क्या होंगे, फिर से सरफेस को छोड़ के लिक्विड के स्किप कर जाते हैं। तो high pressure and low temperature पे कोई गैस लिक्विड के अंदर डिसॉल्व होता है। प्रेशर बढ़ाना और टेम्परेचर को क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। इन दोनों प्रोसेस में पहला प्रोसेस क्या है, लो टेम्परेचर फिर हाई प्रेशर, यानी किसी गैस का पहले टेम्परेचर डाउन करेंगे और प्रेशर को बढ़ाएंगे तब वो क्या होगा, लिक्विड सॉल्यूट के अंदर, सॉरी लिक्विड सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए बोला गया है on increasing the pressure of pressure solubility of gaseous solute in a liquid solvent increases. तो अगर गैसियस सॉल्यूट का प्रेशर बढ़ाया जाए तभी वो क्या होगा, लिक्विड सॉल्वेंट में डिसॉल्व होगा। जितना ज़्यादा प्रेशर बढ़ाएंगे उतना ज़्यादा क्या होगा, लिक्विड सॉल्वेंट में वो डिसॉल्व होगा। यानी बोल सकते हैं एक फार्मूले की तरह कि the solubility of gas in a liquid directly proportional किसके है, दी पार्शियल प्रेशर। अब नया वर्ड क्या आ गया, पार्शियल। अब पार्शियल की बात करेंगे, partial pressure of that gas above the liquid surface. अब यहां से क्या होगा, कुछ नई चीजें आएंगी, हेनरीज लॉ करके एक आएगा, ठीक है, नया टर्म्स। तो यहां पे देखिए बोल रहा है कि solubility of gas in a liquid directly proportional किसके है, partial pressure of gas above liquid surface. ठीक है, यानी जितना ज्यादा हम लोग गैस के, ठीक है, लिक्विड के सरफेस जितना अधिक प्रेशर अप्लाई करेंगे उतना ज़्यादा गैस के पार्टिकल क्या होंगे, लिक्विड के अंदर डिसॉल्व होंगे। जैसे हम लोग समझ सकते हैं कि ये है क्या, एक सॉल्यूशन है, जिसके अंदर गैस सॉल्यूट है, ठीक। अब इस पे मैंने क्या लगाया, एक प्रेशर लगा, अप्लाई किया, यहाँ पे कुछ वेट रख दिया, जिससे क्या हो रहा है, प्रेशर अप्लाई हो रहा है उस गैस के ऊपर, ठीक। तो जो सॉल्यूट के पार्टिकल्स हैं वो कुछ यहाँ पे हैं, इस तरह से हैं, गैसियस पार्टिकल हैं, ये सब गैस हैं। लेकिन जैसे ही वेट बढ़ाते हैं या प्रेशर को बढ़ाते हैं, ठीक है, और ज़्यादा हम लोग क्या कर रहे हैं, ज़्यादा प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं, यानी कुछ वेट रख दिए हैं तीन चार, तो होगा क्या कि जो solubility होगी वो बढ़ जाएगी। तो आप देखेंगे कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स, मतलब जो भी पार्टिकल्स हमारे सरफेस ज़्यादा थे, अब ज़्यादातर पार्टिकल क्या हो गए हैं, अंदर चले गए हैं सॉल्यूट के। यानी जितना अधिक प्रेशर लगाएंगे उतना ज़्यादा सॉल्यूट के पार्टिकल क्या होंगे, अंदर जाएंगे। तो ये बोल रहा है कि solubility डिपेंड किसमें करता है, प्रेशर पे। यानी जितना अधिक प्रेशर लगाएंगे उतना ज़्यादा क्या होगा, solubility होगा गैस का लिक्विड में। तो इसके बाद देखिए है क्या कि इस चीज़ को थोड़ा सा और एक्सपेंड किया एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था हेनरी, इससे रिलेटेड हमारा लॉ आता है, ठीक है। तो इससे पढ़ना हमें हेनरी लॉ करके एक नया टर्म। तो हेनरी लॉ करके एक नया टर्म पढ़ना है। तो अभी तो ये बोला जा रहा है कि जो solubility है, solubility of gas in liquid is directly proportional to partial pressure of gas above liquid surface.
ठीक है, तो अब ये बात किसने बोली, तो ये हेनरी नहीं, ये कुछ टर्म दिए हैं, लेकिन इनका फार्मूला है उसमें थोड़ा सा इसी चीज़ को अलग तरीके से बताया गया है। है क्या? तो देखिए ये बोल रहा है कि solubility of gas in a liquid directly proportional किसके होता है, पार्शियल प्रेशर के। तो पार्शियल प्रेशर अब है क्या, तो अभी तो बोल रहे थे कि प्रेशर लगाएंगे solubility बढ़ेगी, तो यहाँ पे एक नया वर्ड आ गया पार्शियल प्रेशर का। तो पार्शियल क्या होता है, इंडिविजुअल प्रेशर होता है। जैसे मान लीजिए किसी लिक्विड के अंदर कई सारे सॉल्यूट डिजॉल्व हैं गैस के, और अलग-अलग टाइप के गैसेस डिजॉल्व हैं। जैसे मान लीजिए क्लोरीन गैस भी डिजॉल्व है, हीलियम भी डिजॉल्व है, नाइट्रोजन भी डिजॉल्व है। तो क्लोरीन का जो प्रेशर है, इंडिविजुअल प्रेशर, या हीलियम का जो प्रेशर है, या क्लोरीन का जो प्रेशर है, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, पार्शियल प्रेशर। तो हर गैस का जो खुद का प्रेशर होता है या इंडिविजुअल प्रेशर होता है उसको क्या बोलते हैं, पार्शियल प्रेशर। ठीक है, तो ये वर्ड इसीलिए दिया गया है पार्शियल प्रेशर का, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सारे गैस जितने भी हैं सब एक ही तरह का प्रेशर अप्लाई करेंगे। कोई गैस अधिक प्रेशर लगाता है लिक्विड के अंदर, कोई गैस कम प्रेशर लगाएगा, तो इसीलिए हमारा वर्ड जो क्या रहा है, पार्शियल का। ठीक है, तो solubility डिपेंड किस पे करती है, पार्शियल प्रेशर का। जो, जो गैस का जितना ज़्यादा पार्शियल प्रेशर होगा वो गैस लिक्विड के अंदर उतना ज़्यादा डिसॉल्व होगा। जैसे यहाँ पे एक समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये हमारे पास एक सॉल्यूशन है जिसमें लिक्विड सॉल्यूट में गैस के सॉल्वेंट अलग-अलग डिसॉल्व हो रहे हैं। जैसे हम लोगों ने क्या किया, ऑक्सीजन गैस डिसॉल्व किया तो ये बहुत अंदर चला गया, इसके पार्टिकल। हीलियम डिसॉल्व किए तो इसके पार्टिकल अभी कुछ ऊपर ऊपर है। नाइट्रोजन डिसॉल्व किए थोड़ा सा मीडियम में गया है, उसके पार्टिकल क्या हुए, सरफेस के थोड़ा सा अंदर है। ऑक्सीजन के पार्टिकल बहुत अंदर तक चले गए, डिसॉल्व हो गए हैं। हीलियम के पार्टिकल अभी सरफेस पे है, ये थोड़ा मतलब ऊपर है। तो इसका मतलब क्या है, इसका पार्शियल प्रेशर ज़्यादा है इसलिए ज़्यादा डिसॉल्व हो रहा है, solubility उसकी ज़्यादा है। हीलियम का पार्शियल प्रेशर कम होगा इसीलिए solubility उसकी क्या है, कम है। नाइट्रोजन का क्या है, ठीक ठाक है, तो ये बस सॉल्युबल है। ठीक है, तो अब ये चीज़ कैसे हमें पता चलेगा कि कितना पार्शियल प्रेशर किस गैस का होगा, तो उसके लिए हेनरी ने अपना एक अलग से ला दिया था जो इसी से रिलेटेड ही है, कुछ नया टर्म नहीं है। ठीक है, तो अब हम लोग पढ़ेंगे हेनरी लॉ के बारे में। ठीक है, तो हेनरी लॉ ने देखिए बोला था, तो हेनरी ने कहा कि पार्शियल प्रेशर यानी solubility of gas in a liquid directly proportional होता है प्रेशर या पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस, ठीक है, एबव द लिक्विड सरफेस। जितना अधिक कोई गैस प्रेशर लगाएगा उतना ज़्यादा उसके पार्टिकल क्या होंगे, सॉल्यूट के पार्टिकल, उतना ज़्यादा उसके पार्टिकल लिक्विड में डिसॉल्व होंगे। तो ये चीज़ तो था हेनरी का। अब इसी चीज़ को हेनरी ने ही एक नए टर्म में दिया था, ठीक है। तो देखिए इन्होंने बोला, एक फार्मूला दिया है, ठीक है। तो उस, उस फार्मूले के लिए डिफिनीशन हमारा है P प्रोपोर्शनल होता है X के। अब ये क्या आ गया नया चीज, तो अब इनका देखिए रिलेशन बदल गया, प्रेशर तो वही है, पार्शियल प्रेशर है, अब यहाँ पे x क्या है, मोल फ्रैक्शन को दिखा रहा है। तो अब हेनरी का एक नया लॉ क्या आ गया, the partial pressure of gas above liquid surface is directly proportional, partial pressure of gas above liquid surface, अब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, the mole fraction of gas in a liquid. तो अभी मैं आप लोगों को बस थोड़ा सा आइडिया दे दे रहा हूं, ठीक है। अभी हेनरी लॉ को और डिटेल में पढ़ना है। तो यहाँ पे क्या किया उन्होंने, इसी चीज को थोड़ा सा घुमा दिया। अभी बोल रहे थे कि solubility डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर के, अब इन्होंने उसी चीज को नए तरीके से बोल दिया कि जितना ज्यादा गैस का प्रेशर होगा, पार्शियल प्रेशर होगा, ठीक है, लिक्विड के सरफेस पे, इसका मतलब क्या है, उस लिक्विड के पार्टिकल गैस के अंदर उतने ज़्यादा हैं। ये बात सही है ना, जितना ज़्यादा कोई प्रेशर लगाएगा तो प्रेशर अधिक लगा रहा है, यानी उसके पार्टिकल भी तो अंदर ज़्यादा होंगे लिक्विड के अंदर। तो उसी चीज़ों को क्या किए, घुमा के बोल दिए कि पार्शियल प्रेशर जितना ज़्यादा होगा उतने ज़्यादा क्या होंगे, उस सॉल्यूट के मोल फ्रैक्शन या उस गैस के मोल नंबर ऑफ पार्टिकल या मोल फ्रैक्शन क्या होंगे, उस लिक्विड के अंदर उतने ज़्यादा होंगे। तो ये बता दिए कि प्रेशर जितना अधिक होगा उतने अधिक क्या होंगे, मोल फ्रैक्शन होंगे उस गैस के, ठीक है। जैसे मैंने अब ऑक्सीजन डिसॉल्व किया था तो ऑक्सीजन अंदर तक डिसॉल्व हो रहा है, इसका मतलब प्रेशर अधिक लगा रहा है, यानी उसके नंबर ऑफ मोल ज़्यादा है या उसके मोल फ्रैक्शन क्या है, ज़्यादा है। हीलियम के मोल्स क्या होंगे, कम होंगे लिक्विड के अंदर, क्योंकि उसका प्रेशर क्या है, कम है, ठीक। और इस फार्मूले में प्रोपोर्शनल का साइन जब हटाते हैं तो एक आता है यहाँ पे कांस्टेंट के एच, इसको बोलते हैं हेनरी कांस्टेंट, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, हेनरी कांस्टेंट। तो ये हमारा क्या है, हेनरी कांस्टेंट है। तो अब इसी हेनरी कांस्टेंट की बात करेंगे और ये हेनरी कांस्टेंट से ही पता चलेगा कि कौन सा गैस किस लिक्विड में कितना डिसॉल्व होगा, कितना डिसॉल्व नहीं होगा, ठीक है। और वहाँ भी टेम्परेचर का कंडीशन क्या करेंगे, फिक्स कर देंगे, क्योंकि प्रेशर की तो बात कर ही रहे हैं। टेम्परेचर फिक्स करके देखेंगे कौन सा गैस लिक्विड कितना डिसॉल्व कर रहा है, वो चीज़ बताएगा के एच, ठीक है। तो अभी इसके आगे पढ़ना है हेनरी लॉ, ठीक है। अब हेनरी लॉ का मैंने केवल आइडिया दे दिया कि ये कहना क्या चाह रहा है। पहले बोला जाता है solubility डिपेंड करता है प्रेशर पे, अब ये बोल रहे हैं कि प्रेशर जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल होंगे लिक्विड के अंदर। तो इस चीज़ को हेनरी ने थोड़ा घुमा के दे दिया, ठीक है, और इससे एक फार्मूला भी निकाल दिया, ठीक है। ये हेनरी का यही लॉ है और हेनरी कांस्टेंट बता दिया है। अब इसको थोड़ा सा क्या करेंगे, ब्रीफ में डिस्कस करेंगे हेनरी लॉ और इसके एप्लीकेशन और इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स भी, ठीक है। तो और ये बोर्ड में क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में पूछे जाते हैं हमेशा हेनरी लॉ। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा है, या तो पूछेगा हेनरी लॉ होता क्या है, या तो पूछेगा solubility of gas in a liquid से क्या समझते हैं आप, ठीक है, और इसके एप्लीकेशन तो पूछते ही हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग हेनरी लॉ को डिस्कस करेंगे। Thank you.